नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आलोक श्वागत है आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल आलोक शप्लॉख पर दोस्तों आज मैं आप सभी पो अ पने गार्डेन की ऐसी अपंडेट़ देने वाला हूँ जिसके अंदर मैं आप सभी को ये बताऊंगा कि अपने काणिES के अ के अंदर फ्लावरिंग नहीं हुई है क्योंकि मैंने इसकी यहां से देखे 20 से पिंचिंग कर दी है जितने भी मेरे पास प्लांट थे क्योंकि मेरा प्लांट जब ज्यादा घना होगा इसके अंदर ज्यादा ब्रांचेज होगी तो मुझे फ्लावरिंग भी उतनी ही अच्छ यह पैंजी है सारे, चार, और इसके बाद जो है, यह कैलेंडूला है, एक ही प्लांट है यह, लेकिन देखिए इसमें तीन से चार ब्रांचे जो है, वो साइट से निकल आई है, इसके अंदर तीन या चार सीड मैंने डाले थे, टोटल, दो जर्मिनेट हुए थे, अब एक ही बचा हुआ है, शुरुवात में जो है, वो गर्मिया थोड़ी तेज़ थी, इस वज़ा से यहाँ पर सारे सीड सर्वाइब नहीं कर पाए, और कुछ मर गए, यह मिनियेचर डाहिलिया की सीडलिंग है, देखिए कितने सारे इसके अंदर सीड जर्मिनेट हुए हैं, यह प अधर भी पिटोनिया है, यहाँ पर भी पिटोनिया बहुत सारे जर्मिनेट कर ली हैं, वो आपको जो दिख रहा है, उसके अंदर तो बहुत ही है, जो है वो जर्मिनेशन हुई है, और खूब अच्छे से जो है, यहाँ पर जो है, सारी सीडलिंग्स जो है, वो चल रही है मैक्सिमम मैंने पिटुनिया को ही शीडलिंग से ग्रो किया है और कैलेंडूला को कैलेंडूला की कुछ रिपोर्टिंग भी मैंने कर ली है और ये है एन्वल क्रिसेंथमम, थोड़ा पढ़ रहा है, पीला नहीं, रेट पढ़ रहा है पता नहीं क्यों तो अभी जो है, एक-दो पत्ते इसके अंदर और आ जाएं, तो मैं इसको रिपोर्ट कर लूँगा चली आगे मैं दिखाता हूँ, मैंने जो है, वो ग्राउंड पर भी सीडलिंग करी है तो ग्राउंड पर जो मेरी सीडलिंग्स हैं, वो कैसी चल रही है, आप सभी को दिखा देता हूँ यह देखे, मेरे मिनियेचर डहलिया के अंदर जो है, वो फ्लावर भी आ गए और रेट कलर का इसका जो फ्लावर आया है, यह देखने में बहुत ही ज़्यादा खूपसूरत लग रहा है और दोस्तों, यहाँ पर ग्राउंड पर मैंने जो है, जो सीडलिंग्स की हैं, वो आप सभी को दिखा देता हूँ यह देखिए मेरा कैलेंडूला जो है, एक, दो, तीन, चार, चार से पांच प्लांट कैलेंडूला के और अभी कुछ-कुछ इनके अंदर जर्मिनेशन होई रही है, काफी द्राइम से जो है, मैं इधर आ नहीं पाया और मैं इनको वाटर नहीं प्रोवाइट कर पाया, इस वज़ा से जो है, अभी सीडलिंग्स नहीं हो पाई, बाकि देखिए, एनवल क्रिसंथमम यहाँ वाला बिल्कुल भी रिपोर्टिंग के लिए तयार हो चुका है यह इधर जो आपको दिख रहा है, अन्वल क्रिसंथमम के जेस्ट बगल में, कुछ वीट्स भी इसके अंदर निकल आए हैं, इनको भी निकालना है मुझे, लेकिन टाइम ना मिलने की वज़ा से गड़निंग करो, कि फिर साप सपाई करो, समझ नहीं आता यहाँ पर फ्लॉक्स के सीट्स हैं, यह सारे जो जर्मिनेट हुए हैं, और बहुत ही हैवी जर्मिनेशन हुई, आप सबी को दिख रहा होगा, यह हॉली हॉक है, बहुत अच्छी जर्मिनेशन हुई थी, लेकिन पता नहीं कैसे जो है, इधर जब धूप थोड़ा तेज यहाँ पर यह जो है, यह बारकी कोम है, जो यह बारिक बारिक बिल्कुल दिख रहा है, यह बाकी तो जो है, इसमें बालसम के सीट्स भी थे, साइद यो भी जर्मिनेट हो गए, तो यह जो बारिक सोय जैसे दिख रहा है, यह सारे बारकी कोम है, और यहाँ पर जो है, यह जो बारीक बारीक बिल्कुल पालक जैसी चोटी चोटी दिख रही है यह सारी की सारे डेजी हैं वाइट कलर की मैंने डेजी पे भी वीडियो शेयर किया था और यह बीड्स के अंदर इस तरीके से निकल आए हैं इनको निकालते रहना था मुझे लेकिन टाइम नहीं मिल पा रहा है तो अभी जो आपको छोटे-छोटे बिल्कुल देख रहे हैं यह सारे डेजी हैं और दोस्तों अपने सारे कैलन कोई के प्लांट को मैंने यहां पर अब रख दिया है और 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 वाले के अंदर तो काफी सारी बट्स भी बन गई हैं जितनी भी चाहें चोटे के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है और यह देशी वाला है तो अभी मैंने इनको ऐसी जगह पर रख दिया है जहां पर इनको मॉर्णिंग की जो है वो दो से तीन घंटे की संलाइड भी मिल जाती है और उसके बाद जो है यह पूरे दिन सेड में रहते हैं तो कैलन कोई करना एंस को कलर दोड़ा फ्लावर हरा फॉ sins won अब करना कि करें दृभी जो और दोस्तों अभी जलदी में जो है पापा नश्री गय marginिक तह और महांसे उन्हों हो में यह तीन ब्लांट ले लिय और डॉक्ट स्लावर बताकर उसने आनलाकि इन प्लांट दिए जैसे नहीं लग रहे हैं इस तरीके से देखें जैसे केलन कोई के फ्लावर आते हैं उस तरीके से दिख रहा है और पतियां भी जो है थोड़ी अलग सी है अब लोग कमेंट करके बताईएगा कि अगर आपको पहचान में आता है कि कौन सा प्लांट है ये तो ये तीन होते हैं वही जो है पहचान होते हैं इस प्लांट की और इसके फ्लावर तो बिलकुल अलग है तो आप लोग कमेंट करके बताईएगा कि कौन सा प्लांट है ये जिससे मुझे भी पता चले और उसके बाद दोस्तों यहां पर मैंने अपने सारे क्रेसंथमम के पॉट्स को रख दिया हैं और इनके अंदर देखिए अब जो है वो बट्स काफी जादा क्वांटिटी में आ गई हैं अब मुझे पिंचिंग नहीं करनी है और यहां पर जो ग्राउंड पर लगे हुए हैं यह तो खिलने के लिए भी बिलकुल तैयार हो चुके हैं और यहां पर मैंने इस पॉट्स को इस वज़ा से रखा क्योंकि यहां पर ग्राउंड पर मैंने काफी सारे क्रिसंधमम अल्रेडी लगा रखे थे और एक साथ जब यह खिलेंगे तो देखने में बहुत ज़्यादा खूब सुरत लगेंगे तो यहां पर मैंने ग्राउंड पर भी जो किनारे किनारे एक हैच बना दूंगा जो है वो बास की फट्टी से और उसके बाद जो है डोरी बगारा लगा के तो यह विखरेंगे नहीं और देखने में बहुत जादा खूशूरत लगेंगे तो अभी यह जो की फ्लावरिंग करने वाले हैं और बट्स इनके अंदर आ रह लगा हुआ है और यह बहुत अच्छे जो है अब ग्रोथ पे आ रहे हैं शुरुआत में जो की मैंने शिड्डिंग जो करी थी वो मिट्टी और जो है कमपूश मिलाकर करी थी तो इनकी जड़ें जो थी वह थोड़ी थोड़ी डैमेज हो गई इस वाज़ा से थोड़ी सॉ किया है तो देखते हैं कि इसके अंदर किता जड़ जर्मिनेशन हो पाता है हाला कि जो है मुझे आज इसके अंदर जो है एक यहां पर और एक यहां साइड में जो है वो दिख रहे हैं जर्मिनेशन फिलाल देखते हैं क्या है यह तो फिंगर क्रॉस की जर्मिनेशन होती है कि नहीं नहीं होती इस सीजन तो नेक्स सीजन में जरूर लगाऊंगा और दोस्तों दहरिया के बेबी प्लांट में लेके आया था उनको इस तरीके से मैंने जो है वो ग्राउन पर लगा दिया है कुछ प्लांट बहुत ही छोटे थे तो वो कुछ मुर्जाय से हैं हलाकि जो प्लांट थोड़े बड़े थे वो अपसौक से बाहर आ रहे हैं धीरे-दीरे करके और यहां पर जो है मैंने प्लांट को लगाने से पहले अच्छे से मिट्टे के गुड़ाई करके इनके अंदर कंपोश भी मिला दिया था जिससे कि यह प्लांट हमारे अच्छे से जो है वो सर्वाइब कर जाएं और यहां पर जो है मैंने अपनी कुछ कटिंग्स वगेरा रखी हुई हैं जो कुछ जो है वो चल गई हैं जिनको रिपोर्ट करना है और टाइम ना मिल पाने की वज़ा से मैंने कर नहीं पा रहा हूँ और यह पाइनेपल का उपर का पार्ट जो होता है उसके अंदर रूट आई हुई थी तो मैंने इसको भी लगा लिया है और यह देखिए जो है मैंने एक यलो कलर के एक जूरा की कटिंग लगाई थी यह कटिंग भी सक्सेस हो गई है देखिए इसके अंदर नई जर्मिनेशन आ गई है और यह आसपास की जो है इसके अंदर भी मुझे ग्रीन कलर के फुटाओ दिख रहे हैं तो यह भी जो है वो चल जाएंगे तो इधर मैंने अपनी सारी कटिंग रखी हुई है और यह हैं सारे इंडोर प्लांट्स जो यहां पर रखे हुए हैं और अभी यह बहुत अच्छे चल रहे हैं कल मैंने अपने इंपेशन्स को रिपोर्ट किया है और इनको रिपोर्ट करने में लगभग चार घंटे से जादा का समय लग गया ऐसा क्यों हुआ क्योंकि पहले तो मैंने आप सभी को दिखाये था कि यह सारे के सारे रेड मिट्टी जो होती है उसके अंदर लगे हुए थे लेकिन डेड मिट्टी के साथ साथ जो सबसे बड़ी समस्या थी कि यह प्लांट जो है इस तरीके के बॉसकेट में भी लगे हुए थे जब हमारे plant ऐसे basket के अंदर लगे होते हैं तो उनकी root जो है वो अंदर की side में bound हो जाती है और plant अच्छे से growth नहीं करता और एक time के बाद मर जाता है तो तीनों plant मिला कर इतनी सारे basket मैंने आराम से cut-cut करके निकाले फिर भी जो है इतनी root जो है इनकी बेकार होकर में कल गई मुझे पता है कि मैंने एक risk लिया है क्योंकि impatience के जो plant होते हैं इनके साथ जो है इस तरीके से करना किसी risk से कम नहीं है वो भी इस time पर लेकिन फिर भी जो है अगर मैं इनको ऐसे ही basket के अंदर लगा हुआ छोड़ देता तो एक time पर इनका मरना तैही था तो मैंने सोचा कि जो है अगर मैं इनको report कर रहा हूँ तो एक बार risk ले ही लेते हैं तो मैंने जो है पूरी root balls को open कर दिया और जो है basket को cut कर के निकाल दिया मुझे आसा है कि मेरे plant बच जाएंगे और आप लोग भी प्रही करिएगा कि ये बच जाएं तो ये है मेरे garden के अंदर की कुछ updates कुछ seedlings cuttings और जो है new reporting अभी मुझे जो है अपने बिगोनिया को report करना है और जो new plant लेके आया हूँ इसको भी report करना है कैसी लगी आपको ये video comment करके जरूर बताइएगा ऐसी किसी नई वीडियो नए update के साथ मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care